आज हम Monetary Policy के लास्ट वीडियो देखेंगे। इससे पहले हमने बहुत से कंसेप्ट बताए हैं जिसका आपको बार-बार रिवीजन करना चाहिए और ढंग से जब आप पढ़ लेंगे उसको पाँच छः बार, कम से कम पाँच छः बार आप पढ़ लेंगे। पहले तो आपको नोट्स बना लेना चाहिए इसका, फिर नोट्स बनाकर आपको पाँच छः बार रिवीजन करना चाहिए। जब रिवीजन हो जाए तो आप कोई भी क्वेश्चन उठाइए, Upsc का क्वेश्चन उठाइए, pcs का क्वेश्चन उठाइए या Other exam का भी क्वेश्चन उठाइए ना, आप देखेंगे कि उससे स-, मतलब इस नोट से या ये वीडियो से बहुत आपका हेल्प होगा, आपके सारे सवाल हल हो जाएंगे। अगर कंसेप्ट पर आप पकड़ बना लेंगे तो जो मैंने नहीं पढ़ा है उसमें से कंसेप्ट पर अगर प-, पकड़ बना है तब भी काम हो जाएगा। तो यही बात है। आगे हम आज देखेंगे कि जो अर्थव्यवस्थाओं में किस प्रकार की सिस्टम काम करती है, कि स्वतंत्र प्रवाह प्रणाली क्या है, managed Float System क्या है, या Dirty Float System क्या है, या Pegged System क्या है, ये हम देखेंगे। ठीक है, अभी हम Clean Float System या free F R W Free Float System देखते हैं। इसको Hindi में कहते हैं स्वतंत्र प्रवाह प्रणाली। इस कंसेप्ट में आपको ध्यान रखना होता है कि यह व्यवस्था पूरी तरह डिमांड एवं सप्लाई पर काम करती है। डिमांड एवं सप्लाई पर काम करती है, मांग एवं आपूर्ति पे। स्वतंत्र प्रवाह प्रणाली में जितना डिमांड होगा उतनी अगर सप्लाई नहीं हुई तो वस्तुओं एवं सेवाओं का मूल्य बढ़ जाएगा। अगर दिमा-, डिमांड घट गया तो सप्लाई कम होने लगेगी। तो इस तरीके का इस व्यवस्था में काम होता है। देखते हैं इसमें क्या है।
सामान्यतः विकसित देशों में ये Free Float System कहाँ काम करेगा? विकसित देशों में घरेलू मुद्रा के विनिमय दर के निर्धारण के उद्देश्य से Clean Float System का प्रयोग होता है, क्योंकि अधिकांशतः विकसित देश जो हैं वो पूंजीवादी देश है और पूंजीवादी होने के कारण बाजार आधारित व्यवस्थाएं वहां काम करती है। बाजार आधारित व्यवस्थाएं पूरी तरह मांग एवं आपूर्ति पर निर्भर करती है। इस व्यवस्था के अंतर्गत विनिमय दर को पूर्णतः बाजारी ताकतों पर छोड़ दिया जाता है। विनिमय दर, विनिमय कहते हैं वस्तुओं के लेन देन को, और उसका माध्यम कौन बनता है? पैसा माध्यम बनता है, डॉलर माध्यम बनता है, रुपया माध्यम बनता है। बाजारी ताकतों पर छोड़ दिया जाता है कि बाजार में मांग कितना है एवं केंद्रीय बैंक का हस्तक्षेप पूरी प्रक्रिया में बिल्कुल नगण्य रहता है। ऐसा इसलिए नगण्य रहता है क्योंकि सारा चीज तो इस हस्तक्षेप का पूरी पूरी प्रक्रिया में बिल्कुल नहीं होता है। तो केंद्रीय बैंक, जिसे भारत में आरबीआई कहते हैं, वो Free Float System में काम नहीं करती है। पर Free Float System भारत में नहीं है, इसलिए ये अमेरिका की बात हो रही है, विकसित देश की बात हो रही है, ब्रिटेन की बात हो रही है। तो पूंजीवादी व्यवस्था होती है, मांग एवं सप्लाई पर निर्भर रहेगा। अब बाजारी ताकतों का क्या अर्थ है, ये देखते हैं कि बाजारी ताकत क्या होती है। बाजारी तारकों ताकतों का अर्थ है उस देश की अर्थव्यवस्था में विदेशी मुद्रा की आपूर्ति एवं मांग, कि उस देश में विदेशी मुद्रा की कितनी डिमांड है और सप्लाई कितना बाहरी हो रही है, इसको बाजारी ताकत कहेंगे। यदि आपूर्ति ज़्यादा होगी, यदि सप्लाई ज़्यादा कर दिया जाएगा, तो उस देश की घरेलू मुद्रा के तुलना में कमज़ोर हो जाएगी। उस घरेलू मुद्रा की तुलना में वो डॉलर कमज़ोर हो जाएगी, जबकि घरेलू मुद्रा सशक्त हो जाएगी और वहाँ का करेंसी जो होगा वो मजबूत हो जाएगा।
आगे क्या है, इससे भिन्न अगर कहा जाए, इससे अलग की बात की जाए कि दूसरे हालात में क्या होंगे, इससे भिन्न यदि आपूर्ति कम हो उस देश में, विकसित देशों में अगर डॉलर जैसी हार्ड करेंसी का आपूर्ति कम हो, कम आ रहा है पैसा एवं मांग ज़्यादा हो और लोग डिमांड अधिक कर रहे हैं, तब ऐसी स्थिति में विदेशी मुद्रा घरेलू मुद्रा की तुलना में सशक्त हो जाएगी, वो डॉलर मजबूत हो जाएगा और घरेलू मुद्रा कमजोर हो जाएगी। तो ये मांग और डिमांड पर निर्भर हो गया कि अगर आपूर्ति कम हो रही है, सप्लाई कम हो गया और मांग ज़्यादा हो गया, तब ऐसे में वो विदेशी मुद्रा घरेलू मुद्रा से सशक्त हो जाएगी और घरेलू मुद्रा कमजोर हो जाएगी। ये है। इससे पहले ये मैंने बताया किसको, Free Float System, पूरी व्यवस्था मांग एवं डिमांड पर आधारित हो, मांग एवं आपूर्ति पर निर्भर करेगी। अब हम देखते हैं Pegged System. इसको, इसमें अर्थव्यवस्था को एक बिंदु पर एक हम डिसाइड कर देते हैं, वहीं पिन कर दिया जाता है, और पिन करने से जो डॉलर घटेगा बढ़ेगा उसकी अर्थव्यवस्था पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा, क्योंकि डिसाइड कर दिया गया है कि एक डॉलर बराबर आपको बीस रुपये देने ही है, एक उदाहरण के रूप में। अब ये नहीं बढ़ेगा और नहीं घटेगा, एक डॉलर बराबर बीस रुपया। और ऐसा इसलिए किया जाता है क्योंकि वैसी अर्थव्यवस्थाएँ अपने लाभ को बनाने के लिए अपनी घरेलू मुद्रा को कम कर देती है, यानी कि कमजोर बना देती है। ठीक है, देखते हैं इसमें है क्या। Pegged System के अंतर्गत एक देश की केंद्रीय बैंक डॉलर जैसे किसी वैश्विक मुद्रा की तुलना में अपनी मुद्रा के मूल्य में तय कर देती है, उसको फिक्स्ड कर देती कि इतना ही रहेगा, मार्केट पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा, ये बढ़े या घटे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, जिस पर विदेशी मुद्रा की मांग एवं आपूर्ति आपूर्ति का भी प्रभाव नहीं पड़ता है, जैसे कि चीन ने कर रखा है। चीन ने तय कर रखा है कि एक रेनबी बराबर इतना रुपया होगा ही, एक डॉलर बराबर, एक डॉलर बराबर पता नहीं 117 है कि कुछ रेनबी है, तो उसने इस पर फिक्स कर रखा है। और फिक्स होने के कारण मार्केट में कुछ भी हो, उसके पास डॉलर रहे या ना रहे कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि उसने फिक्स, फिक्स कर रखा है।
जिससे अर्थव्यवस्थाएं उसके अनुसार कंट्रोल हो जाती है। ये है। अब हम देखेंगे तीसरा, इसमें क्या होता है, Dirty Float System या managed Float System, प्रबंधित प्रवाह प्रणाली। इसमें क्या होता है, प्रबंधित प्रवाह प्रणाली में एक परिसीमन तय किया जाता है सरकार द्वारा कि इसके तहत मान लीजिए एक doller बराबर तय कर दिया गया कि पचहत्तर रुपया से ऊपर जाएगा तो हम कंट्रोल करेंगे, अगर सत्तर रुपया से नीचे जाएगा तो भी कंट्रोल करेंगे। तो तय कर दिया, प्रबंधित कर दिया जाता है, परिसीमन तय कर दिया जाता है कि इसके अंतर्गत अगर है तो अर्थव्यवस्था के लिए ठीक है, अगर इससे ऊपर या नीचे जाने की कोशिश करता है तब देश की केंद्रीय बैंक उस पर नियंत्रण करने की कोशिश करती है। तो भारत में Dirty Float System का प्रयोग होता है। इस व्यवस्था के अंतर्गत आरबीआई भारतीय अर्थव्यवस्था के हितों को ध्यान में रखते हुए एक मनोवैज्ञानिक परिसीमन तय करती है। एक doller बराबर जितने रुपए, एक, एक doller बराबर मान लीजिए अभी तिहत्तर रुपये चल रहे हैं लगभग मिनिमम में, अब परिसीमन तय कर दीजिए पचहत्तर के ऊपर जाएगा तो कंट्रोल किया जाएगा, बहत्तर के नीचे जाएगा तो कंट्रोल करने की कोशिश की जाएगी। तो एक परिसीमन तय कर दिया गया, मनोवैज्ञानिक परिसीमन। एवं जब तक बाजारी ताकतों के आधार पर अर्थात doller जैसे विदेशी मुद्रा, doller जैसे विदेशी मुद्रा है doller कि आगमन एवं पलायन के आधार पर घरेलू मुद्रा का विनिमय दर उस परिसीमन के भीतर रहता है। अगर उसके भीतर है तो ठीक है, लेकिन जैसे उस परिसीमन को पार करने की कोशिश करेगा, आरबीआई कंट्रोल करने की कोशिश करेगी, भीतर रहता है, आरबीआई इस पूरी प्रक्रिया में हस्तक्षेप नहीं करती। क्यों हस्तक्षेप करना? क्योंकि उसने ही परिसीमन तय कर रखा है, ठीक है। परंतु जैसे ही विनिमय दर, विनिमय दर में परिवर्तन के कारण, विनिमय दर परिवर्तन होता रहे, अधिक मांग आएगी, अधिक डिमांड आएगा, तो इस तरीके से उसके समस्याएं पैदा होगी। अधिक सप्लाई और डिमांड की बात चलने लगी तो जिसके कारण समस्याएं होगी, तो ऊपर जाएगा या नीचे आएगा, तो फिर उसको कंट्रोल करने की बात सामने आएगी। उस परिसीमन को पार कर जाती है तब आरबीआई कदम उठाना चाहती है, तो आरबीआई हस्तक्षेप करती है एवं घरेलू मुद्रा को पुनः उस परिसीमन के भीतर लाने का प्रयास करती है। तो आज इसमें इतना ही। अधिक से अधिक लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट करें।
और मैंने बोला कि इसको पाँच छः बार अगर पढ़ लेते हैं नोट्स बनाकर, तो आप देखेंगे कि इससे बाहर कोई सवाल नहीं आएगा। आज मौद्रिक नीति खत्म हुई, मौद्रिक नीति Monetary Policy खत्म हुई। अब हम शुरू करेंगे Economics के आगे वाला भाग। Thank you very much.